जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका और एक नए वीडियो में और एक नए टॉपिक के साथ। मैं हूं डॉक्टर देव, स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल में।
मैं हूं राजेश, तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। आशा करेंगे पसंद आएगा और पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर से कर दीजिएगा।
और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब नहीं किया साथ में सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं।
T20 world cup 2024 Pakistan का सफर पहले राउंड में तमाम हो गया।
मैच खत्म हो गया और मैच खत्म नहीं हुआ, पाकिस्तान का वर्ल्ड कप में सफर खत्म हो गया। सफर खत्म नहीं हुआ बल्कि नई तारीख रकम हो गई। तारीख रकम नहीं हुई बल्कि शर्मनाक अंदाज से तारीख रकम हुई। T20 world cup की तारीख में पहली मर्तबा पाकिस्तान की क्रिकेट टीम ग्रुप स्टेज पर ही, यानी कि जितना जल्दी मुमकिन था, इससे जल्दी मुमकिन ही नहीं था वरना शायद वो हो जाता, जितना जल्दी मुमकिन था उतना जल्दी पाकिस्तान की टीम आउट हो गई। उगांडा उगांडा डाल देते तो शायद, ये हमारे साथ ज्यादती हुई है वैसे, ये ऐसी ये साजिश की है अमेरिका और इंडिया ने मिलकर हमारे खिलाफ।
बहुत ज्यादती,
अगले साल ऐसा करेंगे।
और इसके साथ ही पाकिस्तान का सफ़र जो है वो वर्ल्ड कप में ख़त्म शुद, मतलब वो जो एक तकलीफ़ हमें पहुंच रही थी आहिस्ता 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 एक तकलीफ़ दे मरहले के अंदर जो हम गुजर रहे थे, तो अच्छा हुआ मेरा ख्याल में, रादर देन के आपके फैंस जो हैं वो तकलीफ़ में रहें, बार बार उनको प्रॉब्लम्स हों, इसे इसी तरह ही ख़त्म हो जाना चाहिए था।
मोहम्मद रिजवान से छक्के लगवा, बाबर आजम को हार्ड हिटिंग करने की तौफीक अता फरमा। और या अल्लाह पाक बारिश नहीं देना, आपकी तेरी कुदरत बहुत अजीम है, बारिश के बजाय मैच को मुमकिन बनाना।
कि जनाब हमारी वर्ल्ड कप की मेकिंग हो रही है, हो गई वर्ल्ड कप की मेकिंग, सुकून आ गया, ठंड पड़ गई। तुम सब लोगों ने, पाकिस्तान की क्रिकेट कम्युनिटी ने मिलके पाकिस्तान के फैंस को ये तकलीफ पहुंचाई है कि आप लोग वर्ल्ड कप के पहले राउंड से बाहर हो गए हो।
बैड न्यूज़ पाकिस्तान क्रिकेट के लिए कि पाकिस्तान 2024 T20 world cup के पहले ही राउंड से बाहर हो। ये उम्मीद नहीं थी वैसे, ये तो पता था कि दूसरे राउंड में पहुंचेंगे, लेकिन टॉप पे पहुंचने की उम्मीद नहीं थी।
जय हिंद दोस्तों। अगर आप क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 को फॉलो कर रहे हैं तो आप लोगों को जरूर कल रात को ही पता चल गया होगा कि क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 से पाकिस्तान बाहर हो चुकी है। जी हाँ दोस्तों, पहले स्टेज से ये बाहर हो गया। पहले इनको यूएसए ने धोया, फिर भारत ने धोया और इसके बाद यूएसए का अगला मैच हो गया ड्रॉ, बारिश की वजह से रद्द हो गया, 1 पॉइंट यूएसए को मिल गया और भारत और यूएसए क्वालिफाई करके सुपर 8 के लिए। और पहले ही राउंड में भिखारिस्तान पाकिस्तान लाहौर और कराची बस स्टैंड पे आ गए, हार गए।
पहले ही राउंड में बाहर हो गए। और दोस्तों यकीन कीजिए, पहली बार क्रिकेट वर्ल्ड कप में पार्टिसिपेट कर रही यूएसए की टीम ने इतनी बुरी तरीके से पाकिस्तान को मारा कि आप हंसते हंसते पागल हो जाए। पहले तो इनको 20 ओवर में हराया, ड्रॉ कर लिया मैच, इसके बाद फिर इनको सुपर ओवर में जाके हराया और सुपर ओवर में ही इनके खिलाफ 19 रन यूएसए ने ठोक डाले। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं। So congratulation to USA team कि उन्होंने पहली बार में ये कारनामा कर दिया। यहाँ जब से पैदा हुए हैं, जब से अलग हुए हैं भारत से, तब से क्रिकेट खेल रहे हैं और यूएसए से आ रहे हैं, इतनी शर्मनाक हार। इसके बाद फिर दुआएं भी कर रहे थे, कल मैं देख रहा था कि अल्लाह ताला बारिश ना हो तो ऐसा ना हो वैसा हो, और कई पाकिस्तानी तो सोशल मीडिया पे ट्वीट कर रहे हैं कि भारत और यूएसए ने साजिश करके पाकिस्तान को बाहर कर दिया। अब अगर ये वाली मेंटालिटी है तो भाई मुझे नहीं लगता ये किसी भी, सिर्फ क्रिकेट ही नहीं किसी भी फील्ड में सफल हो पाए। यूएसए और भारत साजिश करके इनको क्रिकेट वर्ल्ड कप से बाहर करेंगे। इतना टाइम, इतना फुर्सत है क्या किसी के पास? शर्म करो यार तुम लोग।
छुट्टी हो गई है, पाकिस्तानी टीम की छुट्टी हो गई है। टाटा बाय बाय, छुट्टी, tata bye bye. Pakistan cricket team is out of T20 World Cup. ऐसा ही होना था, ये तो कोई नई बात नहीं है। हम ये सोच रहे थे कि बारिश होगी या नहीं होगी, पाकिस्तान इससे जीतेगा, वो वाली टीम उससे जीतेगी, आयरलैंड यूएसए से जीत जाए, इंडिया उस टीम से हार जाए, वो उससे हार जाए, तो पाकिस्तान जो है वो सुपर 8 में पहुंच जाएगा। उन्होंने कहा कोई इसमें ऐसी है ही नहीं सूरत हाल, और पाकिस्तान टीम इस वक्त वर्ल्ड कप से आउट हो चुकी है। जनाजा निकल गया है टीम का, ये कहा जा रहा है। मैं देख रही थी कि लोग ये कह रहे थे कि जनाजा निकल गया और टीम अब बैक टू पाकिस्तान, खिलाड़ियों वापस पहुंच जाओ पाकिस्तान, तुम लोग कोई जरूरत नहीं है तुम्हें वहां पर सैर तफरीह करने की, फौरन आप वापस पहुंचे, बैक टू पवेलियन। लोगों का रो रो के बुरा हाल हो गया पाकिस्तानी फैंस का, they are crying. $600 की, यानी आप ये देखें कि $400, $500, $600 की टिकट लेके वो पहुंचते थे मैच देखने के लिए। अच्छा, अब हुआ क्या, किसी टीम ने उनको हराया नहीं, पाकिस्तान इस तरह बाहर नहीं हुआ, आउट नहीं हुआ। इसकी भी जरूरत नहीं होती पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के लिए, तो इसकी भी जरूरत नहीं होती भाई कि वो उसको किसी से खेलना पड़े। वो कुदरत का निजाम ही उसको बाहर कर देता है। कुदरत के निजाम ने पाकिस्तानी टीम को क्रिकेट से आउट कर दिया। हुआ कुछ यूं है कि बारिश हो गई। अब आपको पता है कि आयरलैंड और यूएसए के बीच मैच था और सारे पाकिस्तानी मुसल्लों पे बैठ के दुआएं मांग रहे थे कि इसमें जो है वो यूएसए हार जाए, आयरलैंड जीत जाए, ताकि किसी तरीके से पाकिस्तान की टीम जो है आगे पहुंच जाए। कुदरत का निजाम, उसने कहा नहीं ऐसे तो नहीं चलता। देखिए कुदरत का निजाम जो वो तो फिर इंसाफ पे चलता है ना। अगर आप इंसाफ मांगते और कुदरत से मदद मांगते हैं कि ए हो जाए ते ओ हो जाए, तो उन्होंने फिर कर दिता जी जो जड़ा करना सी कुदरत ने। कुदरत ने ये किया कि बारिश हो गई, ऐसी धुआंधार बारिश बारिश हो गई, पानी और पानी वहां पे बह गया। और उसके बाद जो उनकी मैनेजमेंट थी उन्होंने एक एक टीम एक एक स्कोर दे दिया।
लेकिन 9वें वर्ल्ड कप में पाकिस्तान ग्रुप स्टेज पर ही आउट हो गया। ये शर्मनाक है। इंडिया इस टेबल में टॉप पर है, 3 में से 3 जीता। अमेरिका पाकिस्तान से ऊपर है। एक क्रिकेट ही था जिसमें हमें यकीन था कि यहां हम अमेरिका से ऊपर आ जाएंगे, मगर ये हो ना सका। कि क्वालिफाई कर लिया है इंडिया ने और अमेरिका ने, और इस ग्रुप से कनाडा और आयरलैंड के साथ बाहर होने वाली जो तीसरी टीम है वो कोई और टीम नहीं बल्कि हमारी और आपकी प्यारी टीम पाकिस्तान की टीम है। जनाब बासित अली साहब, उम्मीद बहुत ज़्यादा वैसे भी नहीं थी, लेकिन इतना बुरा वर्ल्ड कप होगा ये तो शायद नहीं सोचा था कि अमेरिका से हार जाएंगे, फिर इंडिया और फिर प्रोग्राम ही खत्म हो जाएगा।
मेरा ख्याल है सबसे आसान पूल जो था वो यही था।
यस यस यस, बिल्कुल ऐसा ही है, सही।
और बी, ए और बी, हमने जैसे शुरुआत में बात करी थी, 3 एसोसिएट मेंबरान थे,
अगर कामरान भाई एग्री नहीं करे, लेकिन आप बताइएगा अपनी बारे में। हाँ ठीक,
नहीं, इस हमारे पूल में PNG को होना चाहिए था इंडिया की जगह।
PNG और युगांडा उगांडा डाल देते तो शायद। हाँ, ये हमारे साथ ज्यादती हुई है वैसे, ये ऐसी ये साजिश की है अमेरिका और इंडिया ने मिलकर हमारे खिलाफ।
फिर बहुत ज्यादा की।
हाँ
अगले साल ऐसा करेंगे। तो
लेकिन ये ना हो तब तक हमारा मैयार इतना नीचे जा चला जाएगा हम उनसे भी हार जाए, फिर तो ये भी देखना पड़ेगा। अल्लाह खैर करे।
इसमें कोई बुरी बात थोड़ी है। आप पाकिस्तान टीम पाकिस्तान टीम बोल रहे हैं, ये पाकिस्तान टीम थोड़ी है। अगर ये
तो क्या बोलूं मैं इसको?
पाकिस्तान की टीम जो है वो सुपर 8 से पहले ही आउट हो गई है। ये अच्छा, अब आप इसको जरा इस पे नजर दौड़ाएं आप कि क्या ये अनहोनी हुई है, हाय हाय बड़ा बुरा हो गया, हाय हाय ये हो गया, जनाजा निकल गया वगैरह वगैरह। सर ये ऐसे ही होना था। जब कोई क्रिकेट टीम इस बात पर बैठ के सोच रही हो कि यूएसए की टीम आयरलैंड से हार जाए, इंडिया की टीम उससे हार जाए, वो वाली टीम उससे हार जाए, तो फिर हम वहां पर पहुंच जाएंगे, फिर हम सुपर 8 में पहुंच जाएंगे। यानी आपने कुदरत के निजाम पर ही भरोसा कर लिया। वो होता ही ऐसे, आप तो बैठे अल्लाह मियां पे तो बैठे होते हैं, अल्लाह मालिक है। ये जो जुमला बोला जाता है, ये जो सेंटेंस है अल्लाह मालिक है, आप मुझे बताइएगा इसका क्या मतलब है? इसका यही मतलब है ना। तो सोचें जरा कि क्रिकेट में भी आप ये दुआएं मांग रहे हैं कि भाई जो करना है अल्लाह नहीं करना है, जे अल्लाह नहीं सारा कुछ करना है तो तुसी की करन गए होते। और मैं आपको बताऊं, चीख चीख के सब ये कह रहे थे कि ये होना है। हाँ, आप ये ना सोचें कि जो ये जो है ये कोई वो हो गया जैसे मैंने आपको बताया, नहीं नहीं नहीं। और शोएब अख्तर तो जो है वो भी कह रहे थे, और रमीज राजा खास तौर पर वो ये कह रहे थे कि ये जो है ना नहीं जीतेंगे। और उन्होंने कहा था कि ये मैच जो है आगे, अगर आप ये समझते हैं कि जो आयरलैंड है उससे जो यूएसए का मैच है उसके ऊपर डिपेंड कर रहा है हमारा मैच और ये होगा, तो ऐसा कुछ नहीं होगा, ये हार जाएंगे, ये कह रहे थे वो।
तो आयरलैंड और यूएसए को एक एक पॉइंट मिल गया और इस तरीके से यूएसए एंड इंडिया की टीम सुपर 8 में पहुंच चुके हैं। मुबारक हो जी, मुबारक हो, congratulations USA, United States of America की टीम। पहली मर्तबा खेल रहे हैं आप, लेकिन आपने क्या जबरदस्त परफॉर्मेंस दी है, आपने क्या क्रिकेट खेली है भाई, क्या बात है। मैं तो कहती हूँ मुबारकबाद आपको। और इंडिया की टीम तो हमेशा से है ही स्ट्रॉन्ग, इंडिया को तो कोई मसला ही नहीं था। ये बात तो पहले से पता थी इस सीरीज में कि जो इंडिया है वो आखिरी मैच तक रहेगा, फाइनल खेलेगा। आप देख लीजिएगा पहुंच जाएगा इंडिया, अभी तो वो सुपर 8 में पहुंच चुका है।
प्लेयर्स घर जा रहे हैं, चाहे वो डोमेस्टिक क्रिकेट खेलें या वो रेस्ट करें, जो मर्जी करें वो उनकी मर्जी है। एक बनी बनाई टीम पहले नजम सेठी ने ख़राब की, फिर ज़का अशरफ ने ख़राब की, और रही सही कसर पाकिस्तान की इस मौजूदा सेटअप ने ख़राब कर दिया है। और बाबर आजम के साथ बिल्कुल ठीक हुआ है भाई। उस बंदे को जितना मैं सपोर्ट करता हूँ, शायद उसकी फैमिली उसको इतना सपोर्ट करती होगी, या दूसरा मैं हूँ जो उसको सपोर्ट करता हूँ। लेकिन बाबर आजम साहब को कितने अरसे से एक बात कहता चले आ रहे थे कि बाबर, इन लड़कों पे इन्हिसार ना करो, ये तुझे मरवाएंगे, ये तेरी कप्तानी खा जाएंगे, ये तेरा करियर खा जाएंगे, और वो खा गए हैं। बाबर आजम साहब पाकिस्तान का एक बड़ा बैट्समैन है, एक स्टार प्लेयर है, हम सब उससे प्यार करते हैं, उसकी रिस्पेक्ट करते हैं, उसको सपोर्ट करते हैं, मुश्किल हालात में बाबर के पीछे खड़े होते हैं। लेकिन बाबर को अब तो अंदाज़ा हो गया होगा ना कि जिन प्लेयर्स के ऊपर वो इन्हिसार कर रहा था, ट्रस्ट कर रहा था, एतबार कर रहा था, उन्होंने बाबर आजम साहब को खड्डे के अंदर गिरा ही दिया है और गिर गए हम लोग खड्डे के अंदर। कोई चांस नहीं है आपके उठने का। कभी हम बारिश को देख रहे हैं, कभी फिलहाल टीम को देख रहे हैं, कभी मौसम देख रहे हैं, कभी आयरलैंड के जीतने की दुआ कर रहे हैं, कभी बारिश के रुकने की दुआ कर रहे हैं। कौम को डिप्रेशन के अंदर डाल दिया है हमारे इन 15 लड़कों ने।
तो दोस्तों भारत ने और यूएसए ने ही साजिश करके पाकिस्तान को भाई क्रिकेट वर्ल्ड कप 2024 से निकाल दिया, क्योंकि सोशल मीडिया पे तो कई पाकिस्तानी ये ट्वीट कर चुके हैं। भाई मैं देख रहा था थाउजेंड ऑफ पाकिस्तानी ऐसा।
Thank you दोस्तों वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। वीडियो दोस्तों यहाँ पे समाप्त करेंगे। भाषण करने के लिए तो बहुत कुछ है, लेकिन आपका भी टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हम आपका टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। फिलहाल दोस्तों आपसे विदाई लेंगे, मिलेंगे और एक नए वीडियो में आपके साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।